हेलो स्टूडेंट, तो आज का हमारा टॉपिक है orbital velocity और satellite velocity. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is orbital velocity. तो स्टूडेंट हम लोग यहाँ पे एक पिक्चर देख रहे हैं जिसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये जो पार्ट है ये क्या है, अर्थ है, है ना। और अर्थ का मास कितना है, capital M. Radius of the earth is what, capital R, और ये सेंटर ऑफ the earth हो गया, ठीक है। तो इससे एच हाइट ऊपर एक satellite है जिसका मास कितना स्मॉल एम है, और ये ऑर्बिट है जिस ऑर्बिट में ये satellite घूमना चाहता है। तो इस ऑर्बिट में satellite को घूमने के लिए जितनी वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट होती है उस वेलोसिटी को ही हम लोग क्या बोलते हैं स्टूडेंट, orbital velocity और satellite velocity, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो satellite है, इस satellite पे अभी क्या हो रहा है, दो फोर्स लग रहा है। एक जो फोर्स लग रहा है वो किधर लग रहा है स्टूडेंट, बाहर की तरफ, है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अर्थात सेंट्रीपेटल फोर्स, है ना। और दूसरा जो फोर्स है वो इस ऑब्जेक्ट यानी satellite और अर्थ के वजह से लग रहा है, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। वो किधर काम कर रहा है, toward the centre of the earth. अगर इसमें से कोई भी एक अनबैलेंस हो जाएगा, अगर सेंट्रीपेटल ज़्यादा हो जाएगा तो ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, इस ऑर्बिट को छोड़ देगा। अगर ग्रेविटेशनल ज़्यादा हो जाएगा तो ये जो satellite है वो क्या होगा, अर्थ पे गिर जाएगा, है ना। तो ये दोनों जो फोर्सेस होते हैं वो इक्वल अमाउंट में होते हैं इन मैग्नीट्यूड, बट डायरेक्शन क्या होता है स्टूडेंट, अपोजिट होता है। और जो हमारा satellite होता है वो इस सर्कुलर ऑर्बिट पे रोटेट करता रहता है। तो इस satellite को इस ऑर्बिट पे रोटेट करने के लिए जितने वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट होती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, orbital velocity, ठीक है स्टूडेंट। यानी हम यहाँ पे देख रहे हैं M equal to mass of the earth, R equal to radius of the earth, small m क्या है, मास ऑफ the satellite, और एच क्या है, height of the satellite from the earth surface, यानी अर्थ के सरफेस से जो हाइट है उसको हम लोग क्या मान लिए, स्मॉल एच है, ठीक है। अब देखिए satellite से लेके ऑब्जेक्ट अर्थ के सेंटर ओ तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है, स्मॉल are है, ठीक है। तो हम लोग इसका फॉर्मूला निकाल लेते हैं, इक्वेशन। It means हम बोल सकते हैं we now M V naught square upon R. ये क्या हो गया स्टूडेंट हमारा सेंट्रीपेटल फोर्स, है ना। ये किसके इक्विवेलेंट होगा, तो ग्रेविटेशनल फोर्स का, यानी capital G capital M small m upon R square. Clear है। तो यहाँ से एक आर कैंसिल हो जाएगा, स्मॉल एम भी कैंसिल हो जाएगा। Then V naught square equal to G capital M upon small R, ठीक है। तो हमको we not find करना है। Then V naught equal to under root G M upon small R. This is what orbital velocity, ठीक है स्टूडेंट। बट ये जो वेलोसिटी आया है वो किसके लिए है, तो फॉर एनी प्लेनेट, किसी भी प्लेनेट के लिए हम ये फार्मूला यूज कर सकते हैं, ठीक है। बट हम लोग मान ले रहे हैं कि ये जो satellite है वो satellite अर्थ के सरफेस के बहुत करीब है, तो उस सिचुएशन में जो ये एच का वैल्यू होगा वो कैपिटल आर से क्या हो जाएगा, बहुत छोटा, है ना। यानी हम लोग बोल सकते हैं if h very very less than R, then Small r equal to capital R, ठीक है। तो therefore V naught equal to under root G M upon capital R. Clear student? अब देखिए हम लोग पढ़े थे G equal to G M upon R square, तो यहाँ पे पुट कर देंगे, है ना, जी एम के जगह पे जी आर स्क्वायर, तो then under root G R square upon R हो जाएगा, तो एक आर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, therefore V naught equal to under root G R. This is orbital velocity for earth, है ना। ये अर्थ के लिए क्या निकल के आ गया, orbital velocity निकल के आ गया, ठीक है। चलिए अब इसका वैल्यू फाइंड कर लेते हैं कि इसका वैल्यू कितना होगा। तो देखिए V naught equal to under root G R, ठीक है student, but G equal to क्या पुट कर सकते हैं, 9.8 metre per second square and R equal to radius of the earth, तो क्या हो जाएगा 6.4 into ten to the power six metre, ठीक है। तो therefore V naught equal to under root G R, it means 9.8 into 6.4 into ten to the power 6, clear student? Then finally we get V naught equal to 7.9 meter per second, यानी इसको हम बोल सकते हैं V naught equal to 8 meter per second. Clear student? ये हमारा क्या orbital velocity है, यानी अर्थ के अराउंड अगर किसी satellite को घूमना है तो मिनिमम इतना हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी उसके पास होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं relation between escape velocity and orbital velocity. तो स्टूडेंट हम लोगों ने पढ़ा था वी नौ, अभी अभी हम लोग पढ़े हैं orbital velocity V naught equal to under root G R, but हम लोग एस्केप वेलोसिटी क्या पढ़े थे, V E equal to under root two G R. तो स्टूडेंट इसको लिख सकते हैं root two into under root G R, ठीक है। तो अंडर रूट जी आर के जगह क्या हो जाएगा we not, यानी therefore V E equal to under root two V naught, ठीक है। अगेन स्टूडेंट हम इसको लिख सकते हैं V E upon V naught equal to root two upon one, it means V E ratio V naught क्या हो जाएगा student, root two to one. Clear student, ये हमारा रिलेशन आ गया। नेक्स्ट आगे देखते हैं student, time period of revolution of satellite, यानी टाइम पीरियड निकालना है कि जो satellite है वो रिवॉल्व कर रहा है तो वो कितना टाइम लेगा। तो हम लोगों को टाइम पीरियड का फॉर्मूला पता है, तो वी नौ Time period equal to क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। तो डिस्टेंस क्या होगा, circumference of a circle, it means two pi r upon velocity कितना हो जाएगा स्टूडेंट, तो orbital velocity यानी वी नॉट, ठीक है। अब हमें पता है कि वी नॉट जो होता है वो जनरल फार्मूला क्या है student, G M upon small R, ठीक है। तो इसको पुट कर देंगे, then T equal to two pi r under root G M upon R. तो इसको लिख सकते हैं two pi r under root G M upon under root R. इसको उठा के ऊपर ले जाएंगे स्टूडेंट, तो two pi r into R one by two upon under root G M. Clear है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस जी एम के जगह अगेन हम लोग पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, टू पाई आर, इसका पावर कुछ नहीं तो वन, तो ऐड हो जाएगा, it means three by two upon under root G M. Clear student. अब देखिए फिर से पढ़े, G equal to capital G M upon R square, ठीक है। तो इसको पुट कर देंगे यहाँ पे, तो two pi r three by two upon under root G R square, ठीक है। अब अगर स्टूडेंट हम लोग मान ले रहे हैं कि if small r equal to capital R plus H, ठीक है, तो देन उस समय हमारा जो टी होगा वो कितना आ जाएगा, तो टू पाई स्मॉल आर के जगह रख देंगे R plus H three by two upon under root G R square. This is time period of satellite.